अज़ की पंचात का मकसद क्या है? अख satis बाए चुरलेंगदा। इनहें पंचात को भी कर लेट है तो किसका? या नपरूकर थो छोड़नकीखो? तो पंचात की कहेते से जी आज़ की पंचात का मकसद क्या है? अंगलान तो किसी में तब रहा हैं? अर्यान के और दे छो या को पारीओं पर आजला कि हमरे काव ऐसे पंचात तो यह उति रहेंगी पंचात को इस मुग्धु के लिए करेंगे पंचात इखटा ओने के लिए औपके लिए आगेगा प्रोग्राम रखते हैं उसके लिए ऊपती है लोग ये कहते हैं जी वहाँ पे दोग कम रहे रहे आप भीड देख रहा रहा पंचात्तु में भीड है हमारी मापतों अगर आंदोला था तो जंड़ा भी गड़ा रहेगा तो उसकी मिहमत नहीं तो जंड़ा भी हमारों उपाड़ा है अबरा घर बन रहा है महाँ पे महाँ पे लोग रहे रहे हैं महाँ पे और हमने ये कहा कि आंदोलन कितना लंब चलागा इसका ये भी पता नहीं अपने घर का काम ना भी गाड़ो अपने खेट का काम को लो और दिल्ली का आंदोलन का काम को बहुत से चीज़े प्रस्ता हुमने किये हैं वहां पर भी यह हैं कि बहुत जबहें कटाई का टाइम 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 पर चलता रहता है इनको दिल्ली में बैठते वालों को नहीं पता रहता कि अब दान की कटाई सुर्ग हो रही तो थोड़ी सी दीड़ कम होगी हमने कहा कि मद्यपरदेश की कटाई होगी तो वहां के लोग आ जाएंगे यहां जब कटाई होगी यहां के घर रहें लेगे दूसरे वाले आ जाएंगे आंदोलन हमारा चारी देगा अगर आंदोलन 11 महिने से किसान घर नहीं गया तो यह चीज तो भूल जाओ कि यह किसान बगेर कानून वापसी और MSP के गारंटी पर यह घर जाएगा इसने सीख लिया दिल्ली में कैसे रहना है दिल्ली की चमचमाती सड़कों पर यह किसान कैसे रहेगा यह इसने सीख लिया हमारे पूरवजी भी 4-5 पिटी पहले जूंपडियों में रहते थे हमारे पर बांधना जूटने वे आगी जूंपडिया और यह योग है कि जूंपडियों में कैसे राज आता है वो हमने सीख लिया अब यह कहने की जौरतनी के किसान वापे कैसे रहेगा हमारी जूंपडिया तूटती थी हमने ट्रोलियों में घर बनाने सीख लिये हमने अपने पाणी का इंदजाम मापक कर लिया दूद लसी का इंदजाम हमने कर लिया यह आंदोलन दस साल भी चलेगा तो यह देश का किसान इस आंदोलन को दस साल चलाएगा जो भी संयुक्त मोर्चे की कोल होती है पूरे देश वर में उन कोलों पे आंदोलन होते हैं जो भी आप यहां से कोल दिते हो पूरे देश वरन हो करनाटक हो, तमिलाडू हो, आंदरा हो, आसाम हो वो कुछ भी है यहां पे ख़वर नहीं आती तो इसका मतलब यह नहीं के देश में अंदोलन नहीं हो रहे देश में अंदोलन दूसरी जगे भी हो रहे है उसका जीता जागता हुदारन आप न देख्या होगा लखीम पूर खीरी में उरने कोई गटना हुई तो लोग यह पूरा देश का किसान हुआ पे गया और जब तक वो अज़ेट टैनी इस्थी पर नहीं देगा वो 120 भी का मुल्जिम है और गिरबतार नहीं होगा उसके खिलाब यह आंदोलन और पुतले देहन खोते रहेंगे पूरे देश भर में आज भी उसके भी पुतले देहन होएं आज भी 120 भी का मुल्जिम खुला गूंता है गया उसका लड़के की गिरबतारी हुई हमने कहा के रेड कारपेट गिरबतारी है कालीन बिचा के उसकी गिरबतारी हुई है अगर उसके पूस्ताज चल रही है तो गुल्दस्ते मला पर आके उसके अधिकारी पूस्ताज कर रहे है उससे हम संतुष्ट रही है जब तक बाप बेटा तो उन्हों जेल में नहीं जाएंगे उनका रिमांड रही होगा जब तक जो किसान हमारे सयुद हुए पांच किसान उनको इंसाफ नहीं मिलेगा बहुत बड़ी गुंड़ा करती उसकी वहाँ पर पूरे छेतर में है बहुत लोगों को चोट लगी उन्हें का आज हमारा नाम मत बताना हमारे कोई सरकारी घौसन ने चाहिए हमारे नाम को गुप्त रखा जाए बलब इतनी बड़ी गुंड़ा करती यही हाज यहां के खटर मुख्य मंत्री का है वो ब्यान सबने सुना यह एक मुख्य मंत्री जिसको विवस्ता यह दी गई कि अपने परदेश को शांत रखो वो बात कर रहा है कि लाठियां उठाओ और उनका किसानु का मुखाबदा लाठियों से करो आप जेल जाओगे तो नेता बन के निकलोगे तो क्या यही विचार धारा इनको पढ़ाई जाती है इस विचार धारा से बगल हटना पढ़ेगा जो पास्कर कर नोदवान है उनको ज्यान प्राप्त जरूर होया होगा वो इस विचार धारा से अगला कर ले अपने आपको यह अंदोलन तो लंबा चलेगा यह तो मुकाबदा भी शुरू हुआ है बहुत को कैदते हैं जिए अंदोलन बहुत लंबा हो गया मुझे एक आदमी खड़ा हो के यह बताओ आपके अगर पडोस में दो भी एक फूर जमीन विखरी है तो पता भी नी चलने जाते हैं बेनामा करवा के और अगला दिन उसमें को गूमते हैं उसके चारु तरफ को जब पता चलता है जब बेनामा हो जाता है अगर खेत बड़ा चाहिए टेक्टर छोटा है तो टेक्टर बढ़ा चाहिए कार खोटी है तो कार बड़ी चाहिए लड़की देखने जाओ के तो उसकी हाइट नावते हो और आंदोलन छोटा के से हो जाएगा ये आंदोलन भी रम्भा चलेगा इसे सांती पून तरीके से चलाओ इसके कुर्प मंतर है वे जरूर सीख लो कुछ लोग उन्हें पैसा ही खटा किया उसका हलवा बनवाया और जाके यहां बाट दिया हमने का वे तीन लाग रुपे खटा कर रहा हलवा बनवाया और यहां पर बाट किया हलवा खाके आंदोलन और हल चलते है क्या मिठाई ले ट्रक बरके ले मिठाई वो बाट दी केले जी धाई जाज रुपे इक टगरा गाउं से जी बाट दी को चीज पल्ले गाट मार लो आज गाउं से अपना धन बहर मत जाने दो गाउं का धन गाउं मरेगा तो यह आंदोलन फैल नहीं हो सकता है कि वहाँ पे बहुत चीज की ज़रत पड़ती है महाँ पे हलवे खाके और मिठाई खाके आंदोलन नहीं हो सकते है कि महाँ पे जो रथ है कुछ लोग लेक आए मिठाई के दब्बे हम दिन सब बुद्जा कितने का ज़िए 800 रुपे किलो लेक आए क्यों लेक आए भही तुम सब की लेकते है अड़ी लेकता तो आलू की बोरी डाल लेकता तो पचास किलो घ्या लेकता ये तैह कर लो कि आंदोलन में वहाँ पे जाओ हड़ी मसले पातर पाड़ी सारी चीज़ चाहिए वहाँ पे मिठाई नहीं चाहिए इन चिज़ु का ज्याद राखो अपना गाओं का जो चंदा है गाओं वार lifelong को जो जो जिस भी चीजी की उसको मुआपर भेज़ लजिव चाहिए ये कहते हैं जी बाहर से funding हाँ आती है वही हमारे गाहूं से funding आती है जो आट्टा दाल और चावण देखा आते हैं जो सब्जी देखा आते हैं उनकी लिश्ट देने हम उनके खिलाब मुकदमा करो ये हमारे ताउस अच्छा यहां पर बठे विए हैं ये आट्टा दाल भेजते हैं वहाँ पर इनके घर में धान पैदा होता है तो चावण भेजते हैं वहाँ पर इनके खिलाब मुकदमा लिखो ये अंदोलन तो दाल आट्टा चावण से चल रहा है अगर किसी ने दो ट्रक पांस बेज दिये तो उसको फंडिंग बता ही है ये ठूंड रहे हैं सब लोगो हमारा चालिस जो इसके मेंबा है जिसमे देश की जनता नहीं विश्वास करा है वो एक भी कड़ी कम्योर नहीं है ये अंदोलन जो साड़े पांसो किसान संगठन है उन्हें जिनको चालिस लोग जुने हैं उन्हें जो सही कमोर्चे के लीडर है वो पूरे देश वर्मा जाते है उनको मान सम्बान से वहां के जनता बुलाती है उन पे पूरा विश्वास देश की जनता को है ये अंदोलन चलता रहेगा आप उन पे विश्वास करकर आपको कोई भी कड़ी कमजोर नहीं है और भारत सरकार बार बार जूट बोलती है वो कहते हैं जी एक कोल की दूरी पर हम है हमसे बात नहीं करते हैं जो एक फोन की बात करते हैं उसका एक डाटा हमने निकाल के दिया एक रामपूर टिस्टिक है मुरादाबाद मंडल में उसमें 11,000 किसानों के फरजी कार्ड उसी एक फोन से बनाए गए किसानों का रजिस्टेशन होता है वो वहाँ से डाटा उठाते हैं जो सिम है, सिम लेते हैं किसान के नम पर, उसे एक फोन करते हैं, उस पर और टीपी नमबर आएगा, उस फोन को बंद कर देंगे, उस पर फसल बेचते हैं, ग्यारा हजार फरजी किसान, अकेले रामपूर डिश्टिक में दो सो करोड रुपे का घोटाला, एक ही जिले का भी दिया है, अभी यहापे भी आपके हाथ से लग बहुत लगे हुए हैं, बहुत खरीद हो रही हैं, आप ज़रा एक बार यह भूस दोलों कि हाँ से, दो से ढ हई हजार ट्रक अभी हर रोज आ रहे हैं धान के, वियार से 800 रुपे कोईंटल, उत्तर परदेश से 1100 से 1200 रुपे कोईंटल, एक व्यापारी 40 से 50 रुपे कोईंटल धान बेचता है, एक किसान अपना 50 कोईंटल नहीं बेच पाता, वो कहां जाता है, ये सस्ते में खरीद के और MSP पे बेचने का काम करते हैं ये हजार उट ट्रक हर रोज आते हैं आपके हर्याना में इनको भी जरा पकड़ो कहां से जा वही किस रेट में खरीद आप ये किसार का नहीं है ये बड़े बड़े व्यापारी रगे हुए हैं और आपको भी इसी लिए दिक्का को रही कि फरीद नहीं हो रही आज बोलते हैं कि कितनी जमीन है उसका फरीद होगी आज से पहला तो हर्याना के वरोफ से उतर फुरदेश के जितने भी जिले लगते थे हम यहीं बेचते जब नहीं जितना उसी रेट पर मिक्तिती आज हरात यह होगी कि हर्याने के लोग अभी नहीं बिख्रा यही हल बाजरे का है यही हल मुक्ता का है यह जो MSP गारंटी की जो बात करी गई है MSP गारंटी यहीं सरकार खरीते बाजार इससे निच्चे पर ना खरीते किसे को व्यापार करना है तो उसके निच्चे पर खरीद नहीं करेगा ये कानून चाहते है और अभी और नहीं और भी बहुत कानून आ रहे हैं अभी बीज का एक कानून आ रहा है बीज विद है अक्सीड बिल वा हाउस में रख्या हुआ है पार्लेमेंट में जिस दिन वाएगा ये थाने खुलेंगे नहीं बीज के थाने खुलेंगे हर जग है उसकी कम्प्लेंट होगी कि इस किसान ने मेरे बीज की चोरी करिए और कमपनी वाला मुकदमा करवाएगा, पुलिस उसकी जाच करेगी, और आपने अगर किसी का बीज बोल या कहीं से खरीद के, आपके खिलाब मुकदमा और सजा दुन्मू है, अभी तो नेस आ रहा है साथ ये जो कहते हैं ने कि कोला खतम होगा देश में, देश में कोला खतम नहीं हुए, देश की बिजली को बेच्चा जाएगा, बेच्चा, कोला नहीं खतम हुए, बिजली बेच्ची जाएगी, नो बड़ी कम्पनी आ लिए देश की बिजली खरीदने, ये बिजली प्राइव फ्फाली प्राइवेट हो यूखिकर आपके ही गोना सबसेप मुडे गोधाम कानून पांच साल बाद में दो इससक वोता है कि अस price में भी सेंद मारी हुई है कि इस तो मुकाब्णा तो क्रना पूड गा है और मुकाबला जो दिल्ली में आपका आंदोलन चल रहा जो पूरे देश वर में आपकी आंदोलन चल रहे और हमें साथ टिकेट साहब एक बात कहते देगे जिस दिन हरियाना खड़ा हो जाएगा पंजाब अपने आप जोड़ जाएगा रुतर परदेश और पूरे देश को ह अपनी फसल और नसल बचाने का देश का बाबाराम भीराम बेड़कर का सम्मिधान बचाने का आज वो टाइम अब आया है कि ये देश का सब्मिधार कैसे बचेगा देश की फसल और नसल कैसे बचेगी देश का मज़़ूर कैसे बचेगा ये काईम अब आ गया है हड्याने की इसमें बहुत बड़ी भूमी का है यहां की खाप पंचात्तु का बड़ा रोल है पंजाब आपके साथ मज़ उड़ रहा है उत्तर परदेश है राजस्तान है और अगर दिल्ली के चारु तरफ के ये सब लोग उड़ रहे हैं तो पूरा देश के किसानों के भाग्य का फैसला ये दिल्ली के धरने करेंगे आपके बड़ी आस हैं आपके लोग अभी हम 36 गड़ में गए यहां के बहुत लोग मिले जिन्होंने महाँ पर फारम बना रखेंगे व्यांदोलन के साथ में बड़ी पंचात करेंगे दो पंचात उन्हें तेह कर ली कि दिसंबर के आसपास हम पंचात रखेंगे महाँ पर बड़ी बड़ी भीड़े और ही यह सब्यक्राइब जो संयुक्त मोर्चे के लोग जा रहे उनको बड़े चाव से सुनते हैं तो आपका धन्यवाद है सागवान जी का भी धन्यवाद है जितने भी यहां पर लोग आए हाँ पंचात के लोग आए उनका भी धन्यवाद है यह सब्यक्राइब की पंचात के ओती रहे तो ही दिल्ली का आंदोला मजबूत होगा और दिल्ली के आंदोला में ध्यान रख्थ है कि जो लस्षी तूद सबजी जो चीज भीजवात्ते हो इनको कंचिन्यवा भिजवात्ते रहे मिठाईर हल्वे की जोरत नहीं अभी वो तो महां होर्चे बापने आप जिसको जोरत होती है वे बंडारे बापबे जो चलाते हैं वे बना देगे इनका गुरुतवारू का बाप्भू का आँबी बहुत बड़ा योगदान इस पूरे अंदोलन में है तो मुनका भी धन्यवाद करते हैं सभी का धन्यवाद है जे हिन, जे भारा, जे हर्याना, जे छोटुरा